नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रिंकू, आप देख रहे हैं रेगाफ्लिक इन्फो। आज की इस वीडियो में डिटेल में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं कि आप किस तरीके से wazirx में ईमेल आईडी को अपडेट कर सकते हैं, यानी कि आप ईमेल आईडी को किस तरीके से चेंज करवा सकते हैं। ईमेल आईडी को चेंज करवाने के रीजन बहुत सारे हो सकते हैं। हो सकता है कि आप wazirx टू Binance लिंक करना चाहते हैं दोनों को, ताकि फ्री में जो फंड है वो आप ट्रांसफर कर पाएँ। हो सकता है कि आपका जो ईमेल आईडी लगा है wazirx में, आप उसको यूज नहीं कर रहे, बंद करना चाहते हो, तो आपकी सिचुएशन में जो भी प्रॉब्लम है सिंपली उसके अकॉर्डिंग आप ईमेल आईडी को चेंज करवाना चाहते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा। आपको ध्यान से इस वीडियो को देखना है और कोई भी आपको प्रॉब्लम हो तो आप मुझे Telegram पे मैसेज कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram का लिंक मिल जाएगा या फिर Instagram पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। सबसे पहला स्टेप क्या करना है कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिंक को आप फॉलो करेंगे तो कुछ इस तरीके का आपको पेज ओपन होगा। इसको कैसे फिल करना है इससे पहले मैं कुछ आपको जो प्रूफ्स है वो दिखा देता हूँ। मैंने भी जो अपना ईमेल आईडी वो चेंज करवाया था, मैंने सिंपली वीडियो बना लिया था, एडिटिंग नहीं की थी, बट वो फाइल करप्ट हो गई तो मैं वापस से वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। सो मैंने लगभग सितंबर में चेंज करवाया था अपना ईमेल आईडी। सो आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे इनका मैसेज मुझे आया कि हमने जो आपका ईमेल आईडी है, हम आपको बता रहे हैं कि आपका जो ईमेल आईडी है वो अपडेट कर दिया है और जो वो अपडेट हो जाएगा लगभग वो दो से चार घंटे के अंदर हो जाएगा। और मुझे मेरा जो नया ईमेल आईडी है उससे लॉगिन करना है, सेम पासवर्ड रहेगा मेरा जो पुराना था वो, और आपका जो भी पैसा रहेगा वो वैसे के वैसे ट्रांसफ़र हो जाएगा आपकी जो नई ईमेल आईडी है उस पर। जैसे था ना सब कुछ वैसे के वैसा रहेगा, सिर्फ ईमेल आईडी आपका अपडेट होगा। इस ईमेल आईडी को चेंज करवाने के लिए आपको ना बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखना है, क्योंकि एक भी स्टेप आप गलत करने वाले हो तो आपका ईमेल आईडी सिंपली अपडेट नहीं होने वाला है। अब मैं सिंपली आपको स्टेप्स बताता हूँ कि वो स्टेप्स क्या-क्या हैं जिनको आपको फॉलो करना है ईमेल आईडी को अपडेट करवाने के लिए। सबसे पहले आते हैं टिकट पे। टिकट आपको यहाँ पे क्रिएट करना होगा। अगर आपको कुछ इश्यूज होते हैं टिकट क्रिएट करने के बाद भी, तो यहाँ पे जो wazirx टीम है उनका ये हेल्पलाइन नंबर है, आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये तीनों नंबर wazirx के, ऑफिशियल wazirx के हैं। सो आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। कभी भी कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप इन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं wazirx की टीम से। ध्यान रखिएगा, wazirx की टीम आपसे कभी भी आपकी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो नहीं पूछेंगे, सिर्फ आपसे वेरीफाई करने के लिए आपका ईमेल आईडी पूछ सकते हैं, आपका मोबाइल नंबर पूछ सकते हैं, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछेंगे आपसे। ओटीपी या कुछ ऐसा कभी भी नहीं पूछेंगे। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। जैसे हम बैंक को कॉल करते हैं उस तरीके से आप ये समझ सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना है कि आपको प्रॉब्लम क्या है। हमको क्या प्रॉब्लम है, ईमेल आईडी चेंज करवाना है। तो यहाँ पे जो हमारा थर्ड नंबर का ऑप्शन है, account management, account lock, two F A, mobile number, email ID change, ये ऑप्शन यूज करेंगे। सो ऑटोमेटिकली ये रीलोड होगा। रजिस्टर जो भी ईमेल आईडी है ना एक्स वाई जेड, वो डालेंगे आपका। क्यूरी में आप सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे आपको क्या प्रॉब्लम है। देखो अपना टू एफ ए रीसेट नहीं कराना, ना फॉरगेट करवाना है, ना लॉस्ट हुआ है, मोबाइल नंबर चेंज नहीं करवाना, ईमेल आईडी चेंज की रिक्वेस्ट करनी है। सो यहाँ पे थर्ड नंबर का ऑप्शन है, इसको मैं सेलेक्ट कर लूँगा।
उसके बाद में सब्जेक्ट में डालेंगे, आप सब्जेक्ट में डाल सकते हैं please update my email ID या चेंज my email ID, जैसा आपको अच्छा लगता है आप वैसा डाल सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको थोड़ा डिटेल में लिखना है, क्या लिखना है वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले बात करते हैं यहाँ पे अटैचमेंट की। ये है सबसे ज़्यादा जो मैंडेटरी है वो प्रूफ। अब आपको बहुत ध्यान से इस वीडियो को समझना है। अगर आप कुछ भी कंफ्यूजन आपको लगता है तो वापस से थोड़ा सा बैक करके देखना, सारी चीज़ें समझ आ जाएंगी। फर्स्ट आप याद कीजिए कि आपने जब जो wazirx है उसमें केवाईसी की थी तो क्या आधार कार्ड और पैन कार्ड से की थी या वोटर आईडी और पैन कार्ड से की थी? अगर आपने आधार कार्ड से की थी और पैन कार्ड से की थी तो आपको करना क्या है कि आपको एक वीडियो रिकॉर्ड करना है लगभग एक मिनट का, ठीक है, एक मिनट का एक वीडियो रिकॉर्ड करना है। लेकिन उससे पहले भी एक काम आपको करना होगा। काम क्या करना है, एक ऐसा वाइट पेपर पे आपको लिखना है, जो अपना कॉपी का पन्ना होता है सिंपली उसमें लिखेंगे लिखेंगे wazirx email id change या ईमेल चेंज। आपको जो भी आपका है ना, आप फ्रॉम की जगह लिख सकते हैं ओल्ड, ठीक है, यहाँ पे यहाँ पे आप फ्रॉम की जगह ओल्ड भी लिख सकते हैं या फिर फ्रॉम लिखा रहने देंगे। और जो भी एक्स वाई जेड जो आपका ईमेल आईडी फिलहाल है जो लगा हुआ है अभी wazirx में, वो लिखेंगे टू टू आप जो नया करवाना चाहते हैं चेंज वो यहाँ लिखेंगे। और जो भी डेट है ना, जिस दिन आप सिंपली उनको टिकट क्रिएट कर रहे हैं उस दिन की डेट लिखे। ऐसा नहीं कि मन आज का है आपका करने का और फिर कुछ काम आ गया आप भग गए और सिंपली आज नहीं किया तो ये रिजेक्ट होगी, ये फोटो ये वैलिड नहीं होगी, ध्यान रखना। जिस दिन आप करवाओगे ना उस दिन की ये वैलिड होगी। तो प्लीज़ जिस दिन आप टिकट क्रिएट कर रहे हैं, आपका पूरा मन है, मूड है, उसी दिन सिंपली आप पन्ने में लिखिएगा। अब यहाँ पे डेट कैसे लिखनी है, देखो जो भी दिन है वो तो आप अंकों में लिख ही देंगे, गणित में लिख देंगे, लेकिन यहाँ पे जो महीना है ना वो आपको गणित में नहीं लिखना। जो भी चल रहा है सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जो भी आपकी कंडीशन में चल रहा है, जनवरी, फरवरी, जो भी है आप लिखेंगे और उसके बाद साल लिखेंगे और उसके बाद आपका यहाँ पे पैन कार्ड पकड़ेंगे ऐसे, जैसे ये डेमो है, मान लीजिए मैं हूँ खुद और मैंने वाइट पेपर में लिखा और इस पर सिंपली अपना जो पैन कार्ड है सिंपली उसको पकड़ लिया और एक फ़ोटो ले ली। फर्स्ट काम तो ये करना है, ठीक है। अब यहाँ पे वापस चलते हैं प्रूफ पे। देखो अब आपको वीडियो रिकॉर्ड करना है। वीडियो रिकॉर्ड में आपको क्या-क्या बोलना है आप ध्यान से समझिए। अगर आपको हिंदी आती है अच्छे से, इंग्लिश नहीं आती है तो आप हिंदी में बनाइए, जो भी लैंग्वेज में आप कंफर्टेबल हैं, टेंशन ना करें, आपका काम हो जाएगा। अगर आप इंग्लिश में नहीं बोल सकते तो हिंदी में बोलिए। आपको बोलना है कि मेरा नाम रिंकू है, wazirx क्रिप्टो करेंसी exchange में मेरा रजिस्टर ईमेल आईडी है R I N K U at the rate Gmail dot com. आपका जो भी है विद मीनिंग आपको बोलना है। लास्ट में आप जो एट द रेट है उसके बाद में जो भी आपका हॉटमेल है या कुछ है आप वो डायरेक्ट बोल सकते हैं, लेकिन आप जो ईमेल आईडी बोल रहे हैं विद मीनिंग आपको बोलना है, ठीक है। आपने बोल दिया, आपका नाम बोल दिया, आपने रजिस्टर ईमेल आईडी बोल दिया और आपने आपको ये भी बोलना है wazirx क्रिप्टो करेंसी exchange, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बोला कि मेरा नाम रिंकू है, मेरा wazirx क्रिप्टो करेंसी exchange में रजिस्टर ईमेल आईडी जो भी था मैंने आपको बोल के बताया। उसके बाद आपको बोलना है कि इस अकाउंट को मैं खुद यूज करता हूँ, मैं सिंगल इसका ओनर हूँ। उसके बाद में जितने भी इसमें ट्रेड होते हैं या डिपॉजिट होते हैं, विड्रॉल होते हैं, वो मेरे द्वारा ही किए जाते हैं। इस अकाउंट में मैं सिंपली मेरा जो ईमेल आईडी है उसको चेंज करवाना चाहता हूँ। wazirx क्रिप्टो करेंसी exchange में मैं नया ईमेल आईडी ऐड करवाना चाहता हूँ, आप ऐसा भी बोल सकते हैं। मैं नया ईमेल आईडी चेंज करवाता हूँ, ये कुछ इस प्रकार है, रिंकू एक दो तीन R I N K U एक दो तीन at the rate Gmail dot com, कुछ इस तरीके से आपको बोलना है। और जो आप रजिस्टर ईमेल आईडी करवाना चाहते हैं नई, वो आप टू के बाद जो यहाँ लिखेंगे वो ही आपको वीडियो में बोलना है, कुछ भी गिचड़ पिचड़ नहीं करना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। आराम से तसल्ली से किसी भी आप अपनी फैमिली के मेंबर के या दोस्त के किसी से भी आप हेल्प ले सकते हैं। आप ये जब वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं उसके बाद में जब पूरा आपका वीडियो कंप्लीट हो जाता है, मैं एक बार लास्ट में आपको बोल के बताऊंगा फाइनल कि क्या बोलना है। उसके बाद में आप आपके जो डॉक्यूमेंट है वो रेडी रखिए, जैसे कि आपने जो पन्ने में लिखा है वो आपको आपका आधार कार्ड और सिंपली जो पैन कार्ड है वो रेडी रखना है। अब मैं आपको वापस से इसका जो समरी है वो कंप्लीट कर देता हूँ, ठीक है। ध्यान से समझिएगा, आपको कुछ इसी प्रकार बोलना है, सिर्फ मैं आपको डेमो यहाँ पे करके बता देता हूँ। सो आपको कुछ इस प्रकार बोलना है, मेरा नाम रिंकू है, मेरा wazirx क्रिप्टो करेंसी exchange में register email ID R I N K U at the rate Gmail dot com है। wazirx क्रिप्टो करेंसी exchange में जितने भी डिपॉजिट होते हैं, विड्रॉल होते हैं, ट्रेड होते हैं, वो मैं खुद करता हूँ। इस अकाउंट का मैं खुद सोलो ओनर हूँ या अकेला मालिक हूँ, आप कुछ भी बोल सकते हैं आपकी भाषा में। उसके बाद में आपको बोलना है कि मैं अपनी ईमेल आईडी को wazirx क्रिप्टो करेंसी exchange में चेंज करवाना चाहता हूँ, जो कि कुछ इस प्रकार है, आर I N के यू एक दो तीन at the rate Gmail dot com. उसके बाद में आपने जो लिखा है ना वो आपको सिंपली प्रूफ दिखाना है अच्छे से, जो आपने पन्ने में लिखा है वो अच्छे से देखिए, ध्यान रखिए। उसके बाद आपका जो भी पैन कार्ड है वो दिखाएंगे, आपको बोलना है कि ये मेरे आईडी प्रूफ है, कुछ इस प्रकार आप आपका पैन कार्ड दिखाएंगे, आगे से अच्छे से दिखें, आप खुद वो वीडियो देखिएगा, ज़्यादा बड़ा मत कीजिएगा, मैक्सिमम डेढ़ दो मिनट का हो, ऐसा नहीं कि तीन चार मिनट का कर दो। पैन कार्ड दिखाएंगे, आधार कार्ड आगे से दिखाएंगे, पीछे से दिखाएंगे। उसके बाद में जब आपका वीडियो कंप्लीट हो जाता है तो यहाँ से ऐड फाइल आप कर देंगे और यहाँ से सबमिट कर देंगे। यहाँ पे अपना डिस्क्रिप्शन बच गया था, डिस्क्रिप्शन में आप लिखेंगे my current email ID is X Y Z, जो भी है please update my new email ID X Y Z, यहाँ पे भी आपको लिखना है। और जो आपने वीडियो रिकॉर्ड किया है वो सिंपली यहाँ पे ऐड करके सबमिट कर देंगे। बस मैक्सिमम 24 घंटे के अंदर आपको रिप्लाई आ जाएगा। अगर आपको कुछ रिप्लाई पे आता है कि आप वापस से हमको एविडेंस दीजिए तो आप उसी ईमेल आईडी पे रिप्लाई करके एविडेंस दे देंगे। जैसे कि आप सिंपली आपका वीडियो अगेन उसी ईमेल आईडी पे ऐड करके भेज देंगे। आप आपका जो एक फ़ोटो है पैन कार्ड के साथ वो फ़ोटो भेज देंगे, आधार कार्ड के साथ फ़ोटो भेज देंगे और आपने जो ये लिखा है ना ये इसका प्रूफ भी आप भेज देंगे। हंड्रेड परसेंट आपका जो ईमेल आईडी है वो wazirx में चेंज हो जाएगा।
I hope कि ये जो थोड़ा सा बड़ा हो गया वीडियो, I know, but आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। कोई भी कन्फ्यूजन है तो कमेंट कीजिए प्लीज़। एंड अगर आपको कोई हेल्प चाहिए तो आप मुझे Instagram या ट्विटर पे मैसेज कर सकते हैं, मैं रिप्लाई कर दूंगा। मैं मिलूंगा एक और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।